आपको मिलने वाली हैं दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से और सेर कर दीजिए अपने प्रेंड्स को तो आए शुरू करते हैं दोस्तों शुरू करने से पहले मुन सभी को आपर पथायां देना चाहूंगा जिनका जनम दिन हम सभी को मेरी तरफ से और चेनल की तरफ से उनके जनम दिन के उपर भूद भूद सुब काम ना है सबसे पहली अप्टेट की बात करते हैं निकल क्या रही है साउमी 3-in-1 डेटा केबल की तरफ से हैं जो कि आपको जो है USB टाइप A से जो है दो अडेप्टर यहां पर लगते हैं तो एक पल लाइटनिंग केबल का दूसरा यहां पर USB टाइप C भी आप कनेक्ट कर सकते हैं तो हो गई ना 3-in-1 केबल की स्यामी जो है लोंच कर दी है सिरुफ 59 युवान यानि कहें कि 9 डॉलर के अंदर आप परचेज कर सकते हैं तो क अपरा पर नॉर्मल होती ही यह लेकिन पार्जेन ने मिलने वाली में वाले यह काम आपो ने इसलिए किया यह ना तो مेड़ें कैमरा निकालि यह ज्यादा यहां पर सक्सेस से नहीं है तो अकि यह उनीटा meant to दे दिया है जो की हो जकता है डेड़ से दो इंस की साइज का उसी के साथ आपर कैमरा लग जाता है अगर आपको सेल्फी लेनी है तो वो डिस्प्ले आप यूज कर लीजिए वरना आप नॉर्मली फोटो यहां पर निकाली सकते हैं तो यह एक आइडिया जो है मुझे काफी पसंद आया होगा साइद यह काम बन सकता है बात करते हैं स्नाप ड्रेगन 710 जो प्रोचेसर है उसी के साथ जो यहां पर हाई सिलिकॉन क्रेंज 710 CPU भी निकल किया है लेकिन Geekbench की वेबसाइट के उपर जो है दोनों की यहां पर टेस्टिंग की कमपेरिजन हुआ बाद में मैं जाना जाओंगा आपको कौन सा CPU आपर पसंद है हाई सिलिकॉन क्रेंज 710 या फिर स्नाप ड्रेगन 710 दोनों का जो है आपर थोड़ा बहुत बताईए नीचे कॉमेंट करके बात करते हैं सैमसंग के नए डिजाइन हुए GPU की इसकी बात हमने पहले भी की थी लेकिन यह आपर रखा हुआ है और यह GPU होने वाला है ARM Mali G76 GPU जो की सुपर कंप्यूटर्स के साथ सा स्मार्टफॉन में भी निकल के आएगा और यह सुपर कंप्यूटर्स और स्मार्टफॉन जो हैं काफी कोश्टली होने वाले हैं भाई Hyperloop जो है यह भी टेस्टिंग के दोर पर जो है आज कल एक नया जमाना पर आ गया है कि लोगों को चल्दी से जल्दी एक जगह से दूसरी जगह कैसे पहुंचाएं तो उसका जो है अभी तो जर्फ एकी स्यलूसन है Hyperloop टेकनलोजी का निर्मान किया जाए स्टार्टिंग की थी इसकी 2015 में अलोन मस्क ने जो कि SpaceX के मालिक है उन्हें ने जो है Hyperloop वाली टेकनलोजी विक्सित की दी लेकिन अभी तो सभी कंट्रीज लगी हुई है कि Hyperloop को जो है तेज से तेज यहां पर स्पीड पर दान कर दी जाए लेकिन देखना यह है कि सबसे ते की स्पीड मतलब हासिल करने का और यह किया है चर्मनी के साइंटिस ने अभी जो है टेसला को तो और टेक कर दिया टेसला की तो लग भागे साड़े 300 से 400 किलोमेटर पर हार तक की स्पीड यहां पर रही Hyperloop की लेकिन इन्होंने तो कमाल कर दिया बात करते हैं ऐसे रिसर्टर की डिजान कर रहे हैं सेल्फ पावर्ड रोबोट की इसके अंदर धो है होमेन की जैसे लापर बनाये जा रहे हैं जैसे कि हम इनसानों में होते हैं उसली प्रगार जा रहे हैं ताकि self power अपने आप कोई कर लें अपने आप कोई खुदी order दे लें जैसे कि हम करते हैं अब ऐसे अगर रोबोट बन जाएंगे तो हम इंसानों का पता नहीं क्या होगा लेकिन scientist कहा रुकने वाले हैं यह तो लगे हुए हैं कुछ ना कुछ बनाने को यह sales पगिरा आप इन फोटोज में देख पा रहे हैं इस प्रकार के sales यहां पर तयार किये हैं और इन sales से जो है निकलने वाली energy जो है self robotic oh man या फिर कहें कि machine वाले आदमी बना देगी बात करते हैं Samsung के अभी अभी लिख हुए Samsung galaxy watch की यह एक accidentally जो है Samsung की website पर watch पतानी कहां से आ गई यह एक अलग design है अभी तक Samsung ने इसके बारे में और कोई जांकरिया आपर नहीं दिये लिकिन जितनी भी smart watch निकलके है यह Samsung की उन है पता नहीं लेकिन देखने में कमाल की watch है जैसे आप देख पा रहे हैं आपको कैसी लगे watch है अगर आपके हाथ पे होती तो जड़ा imagine कीजिए और comment कीजिए बात करते हैं student team की जो की है Technical University of Munich से TUM से इन्होंने जो है के hyperloop pod बना दिया है जो की 280 mile per hour की speed पर यहां पर run करता है काफी मज़ेदार बात है ना और यहां पर बताया गया है कि 50 kilowatt की जो है electric motor से जो है यह चलता है तो इतनी सारी बिजली है अगर किसी चीज़ को मिलेगी तो वो दोडेगी तो जो है 290 mile per hour की speed यहां पर हासिल कर ली है अब देखना यह है कि यह कहां तक जो है आगे जा पाते अब इन दोनों में से देखना यह है कि कौन से आपर टेज चलने वाले हैं बात करते हैं स्याओं मी एमाई एटू लाइट की आज तो पैर दो बजकर 30 मिनट पर खुला सा हो गया इनका यह लोन्स हो चुकी है प्राइस बगिरा जो है अभी तक सिरफ रूमर्स ही चल रहे है कंफरम जो है एक दो दिन बाद यहाँ पर पता चलेगे तब काफी कुछ आपर बात करने वाले हैं और इस्पेशल वीडियो भी साय है जिसका मिल जाए एमाई एटूर एमाई एटू लाइट का बात करते हैं सैमसंग बिक्सवी 2.0 की तो सैमसंग ने बता दिया है कि इस ब बाद में हम कर लेंगे देखते हैं क्या होता है जो है बनी चिल्डरन वाद से 3 जो है डूल 4G दो मेगापिक्सल एटी कैमरा के साथ जो है लोंज खरती है प्राइस बगरा का कोई खुला से यहां पर नहीं है एक दो दिन में इसका भी पता चल जाएगा क्या है यह बच्चों के लिए बनाई है आप देखते हैं बच्चे इससे कितना क्या सीख पाते है या फिर कुछ अलग यहां पर हो जाता है बात करते हैं सैंसंग के नए फलान की जो कि माइक्रो एलीडी जो है दिवार पर चिपकाने वाला टीवी आपको सैंसंग की तरप से जल्दी आपर मिलने वाला है जो कि 73 इंच का यहां पर बताया गया है पहले सिरफ आपने लजी क एक्सप्लेंड का जो प्लेइस्ट है मेरा उसमें मिल जाएगा आपको वौटिच माइक्रो एलेडी क्या है काफी पतला सा जो है पेपर जैसे हैं आपरे टिवी बना दिया है और यह चाहिद कुछ ना कुछ करने वाले हैं तो देखते हैं क्या कमाल कर पाता है सैंसंग इसक पुराने फॉन जिन्हें रिपेर किया हुआ है उन्हें फिलिपकार्ट के उपर देख सकते हैं आप और उनकी प्राइस जो है मैं जो किम्मत होती है और नहीं कि उससे काफी कम्याबर आपको मिल जाएगी तो आपको मिल जाएगी सेक्ट एंड स्मार्ट फॉन या फिर पीसी या फिर लैप्टोप या फिर और पी काफी कुछ जो है आपको ठीक किया हुआ समान फिलिपकार्ट के उपर जल्दी देखने को मिलने वाला है बात करते हैं सैम्संग की एक और बात यहां पर निकल किया है जो सैम्संग का फोल्डेबल फॉन होने वाला है वह सबसे पहले यहां पर बताया गया कि Samsung की तरफ से हैं कि यह एक गेमिंग स्मार्टफोन होगा यह एक फोल्डिंग स्मार्टफोन होगा और इसका नाम जो है Samsung Galaxy X नहीं होगा यह Samsung ने मतलब कुलासा किया इसका नाम कुछ यहां पर और ही होगा जो कि अभी तैय नहीं किया गया है लेकिन explore के उपर ही आपर कुछ ज्यादा ही जोर दे रहा है नॉर्मल आपको YouTube पर trending option मिलता है उसकी जगह जो है explore नाम से मिलने वाला है option जिसकी सिरफ अभी experiment मानिये यह फिरे अभी trending की जा रही है देखते हैं यह experiment कितना आपर सफल होता है trending के अंदर से कच्रा हठाने के लिए नया जो है अबर mode लिया है YouTube ने अब कहां तक यह mode जो है मुड़ते मुड़ते चला जाएगा यह तो मुझे भी नहीं पता है लेकिन हो सकता है कुछ ना कुछ तो है अबर सुधार हो ही जाएगा तो देखते हैं यह explore options जो की YouTube पर निकल के आएगा है क्या जो है गुल खिलाने वा तनी प्राइस में इंडिया में इसे लॉंज कर दिया और ठीक है जो भी है स्मार्ट वास्तों सब एक जैसी यहां पर होती है इसमें 2.5D जो है स्मार्टपों निकल के उसके अंदर फांच कैमरा सेट अप हो गाए नोकिया ने कंफरम कर दिया उसके प्राइस बता दी है एक हजार डोलर तो लगबग सतर हजार रुपए इंडिया के लगा इसलिए इतने रुपए पे निकल के आएगा इसमें होगे चाहर से पांच कैमरा और साथ ही जो है बढ़िया सी फ्लेश से लाइट है तो देखते हैं क्या कमाल यहांबर कर पाता है यह वाला स्मार्टपॉन सेमसंग पेटेंट कर रहा है कि फोल्ड वैक डिस्प्ले वाला सिंगल कैमरे वाला वही स्मार्टपॉन अभी बात की थी उप्पो के पेटेंट क सेम टो सेम उसी प्रकार का कुछ-कुछ मुझे आपर लग रहा है अभी सेमसंग का पेटेंट पहले होगा यह फिर ओपो का पहले होगा यह भी तक कुछ पता नहीं है लेकिन सेमसंग भी यही कर रहा है पीछे ही तरफ आपको मिलता सिंगल कैमरा उसी के साथ जो सेल्फी ल तो साहे चेनल चेंज करते हैं या फिर काफी कुछ वाली बात यहां पर हो जाती है तो यह काम जो है अलेक्सा के उपर क्यों हुआ यह तो अभी तक कंपरम नहीं है लेकिन यह सब जो है एमजोन के उपर सपोर्ट हो रहा है एको मोड के उपर देखना यह है कि एमजोन अब इसको लेकर क्या नहा कदम उठाता है अभी तो सरफ इसकी टेस्टिंग वेस्टिंग चल रही है बात में पता चल जाएगा सब कुछ तो यह थी दोस्तों आज की कुछ आराम दाया के टेकनलोजी की नियो जो की काफी आराम आराम से हमें आपर पात किया है आसा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा चैनल को सब्स्ट्राइब तो आप कर ही लेंगे जल्दी से कर लीजिए और उसके सामने घंटे का न